हर कोई घूमने का शौकीन होता है। अधिकतर लोग घूमने के लिए ऐसी जगह जाना पसंद करते हैं जहां पेड़ों से घिरी वादियां हों, बहते हुए झरने नदियां हों और प्राकृतिक हरियाली हो। लेकिन कई लोग यूनिक जगह जाना पसंद करते हैं। कई बार ऐसी यूनिक जगह जाना उन्हें भारी पड़ सकता है। दरअसल दुनिया में कुछ टूरिस्ट प्लेसें ऐसे भी हैं जहां जाना खतरनाक हो सकता है। इन जगह पर कमजोर दिल वाले लोगों को जाने से बचना चाहिए। अगर आप फिर भी इन जगहों में जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। एक, हवाई द्वीप समूह में जिंदा ज्वालामुखी। यूएसए हवाई द्वीप समूह संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रशांत महासागर के मध्य में स्थित एक प्रांत है। यह दुनिया के सबसे खतरनाक टूरिस्ट प्लेसेस में से एक है। यहां पर चारों तरफ एक्टिव ज्वालामुखी है और बताया जाता है कि दुनिया में यह एकमात्र ऐसी जगह है जहां सक्रिय ज्वालामुखी को इतनी करीब से देख सकते हैं। माउंट किलाउआ यहां का आखिरी सक्रिय ज्वालामुखी है जो 1983 के बाद से कभी भी फट जाता है। यहां दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी भी है जिसे मौना लोआ कहा जाता है। ये समुद्र तल से 13,680 फीट ऊपर है। यहां पर अगर कोई टूरिस्ट जाता है तो उसे घुमाने के लिए पर्यटन की व्यवस्था भी है जो पर्यटकों को ज्वालामुखी को दिखाने पास तक लेकर जाती हैं। यहाँ के टूरिस्ट लावा की बहने वाली नदियां भी देख सकते हैं। यहाँ पर लावा धुंध के कारण पूरा एरिया काला दिखाई देता है और कई लोगों ने यहाँ पर चट्टानों के उड़ने और समुद्र के पानी में आग लगने की सूचना भी दी थी। इस माहौल को देखकर कोई भी डर सकता है। Two, Death Valley National Park, USA. Death Valley को दुनिया की सबसे शानदार घाटियों में से एक माना जाता है। यह नेवादा और कैलिफोर्निया के बीच स्थित है। डेथ वैली उत्तरी अमेरिका का सबसे निचला स्थान है। इस घाटी में धरती का सबसे अधिक तापमान यानी छप्पन पॉइंट साठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया है। बताया जाता है कि हैरी पॉटर फिल्म के एक्टर डेव लेगेनो की मौत भी डेथ वैली की भीषण गर्मी में ही हुई थी। कुछ रिपोर्ट बताती हैं कि डेथ वैली में करीब 300-350 किलो की चट्टानें अपने आप एक जगह से दूसरी जगह चली जाती हैं। यह भी माना जाता है कि शैतान पृथ्वी पर शुष्क जगहों पर रहते हैं और डेथ वैली दुनिया की सबसे शुष्क जगह में से एक है। चौड़ी पहाड़ियां, गड्ढे, मछलियों की दुर्लभ प्रजातियां, अंधेरी रात के आसमान की अजीबोगरीब घटनाएं अभी तक रहस्य बनी हुई हैं। Three, Snake Island, Brazil. Brazil स्थित स्नेक आइलैंड दुनिया की सबसे खतरनाक जगहों में आता है।
ब्राजील के साओ पाउलो शहर से 90 मील दूर इस द्वीप में दुनिया भर के सबसे अधिक प्रजाति के सांप पाए जाते हैं। रिसर्च बताती हैं कि स्नेक आइलैंड या इल्हादा क्यूइमाडा ग्रांडे में प्रति वर्ग मीटर लगभग पांच सांप हैं। कहा जाता है कि ब्राजील के इस आइलैंड पर मौजूद सांप इतने जहरीले होते हैं कि इंसानों के मांस को पिघला सकते हैं। यह द्वीप दुनिया का एकमात्र स्थान है जहां गोल्डन लांसेड वाइपर सांप और दुनिया का सबसे जहरीला सांप बोथ्रोप्स पाया जाता है। पर्यटकों के लिए जोखिम और लांसेट जहर की कालाबाजारी के कारण ब्राजील सरकार ने इस द्वीप पर जाने पर रोक लगा दी है। फोर ओम्याकोन, रूस। भारत के अलावा अगर कोई विदेश घूमने जाता है तो वहां का मौसम ठंडा रहता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे ठंडा शहर कौन सा है? तो सुनिए, दुनिया के सबसे ठंडे शहर का नाम है ओम्याकोन, जो कि रूस के पूर्वी साइबेरिया में स्थित है। यहाँ का तापमान हमेशा काफी ठंडा रहता है और इसकी कारण इसे दुनिया का सबसे ठंडा गांव कहा जाता है। 1924 में इसका सबसे कम तापमान दर्ज किया गया था, जो माइनस 71.2 डिग्री सेल्सियस था। इतना कम तापमान दुनिया भर में कहीं भी दर्ज नहीं किया गया। अगर कोई नया व्यक्ति यहां घूमने जाएगा तो उसकी पलकों पर बर्फ जम सकती है या फिर उसकी हड्डियां ठंड से कड़क हो सकती हैं। पांच Skellig Michael mountain, Ireland. Ireland के वेस्टर्न कोस्ट में स्थित यह पर्वत श्रृंखला दुनिया की सबसे खतरनाक जगहों में से एक है। यह चट्टानों वाला द्वीप आइलैंड देखने में ही काफी खतरनाक माना जाता है। यहां जाना काफी चुनौतीपूर्ण होता है क्योंकि यहां जाने के लिए पर्यटकों को उबड़-खाबड़ रास्ते और पानी में एक घंटे नाव से जाना पड़ता है। ज्वार Star Wars the Force Awakens में आने के बाद इस स्थान की पॉपुलैरिटी बढ़ी है, लेकिन सरकार ने चट्टान गिरने, खराब मौसम के कारण यहां जाने से रोक लगा दी है। हर साल केवल चार नावों को ही लाइसेंस दिए जाते हैं और सीमित संख्या में पर्यटक यहां जाते हैं। मुझे आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। कृपया अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में साझा करें और हमारे चैनल की सदस्यता लें ताकि आप हमारे नए वीडियो से अपडेट रह सकें। धन्यवाद और शुभकामनाएं।